दोस्तों, अगर आपको हिंदी में लैंग्वेज में तीस में तीस मार्क्स अटेंड करना है, अधिकतर मार्क्स अटेंड करना है आप लोगों को, जो भी सक्सेस हुए हैं, जिनका सिलेक्शन हुआ है, उनसे एक बार पूछेगा कि हिंदी पेडागॉजी का इंपॉर्टेंट क्या रोल होता है, क्योंकि हिंदी पेडागॉजी में आपके पंद्रह मार्क्स पूछे जाते हैं। पंद्रह मार्क्स से आपको बारह तेरह नंबर्स मार्क्स लाना अनिवार्य हो जाता है सिलेक्शन के लिए। उसके लिए क्या करना होगा, प्रैक्टिस सेट अटेंड करना होगा। इसीलिए हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट लाए हैं। हिंदी पेडागॉजी के नए पैटर्न पर आधारित रहेंगे, बिल्कुल आपके syllabus के अनुसार रहेंगे, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला हमने प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दिया है। I hope आप लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके, अच्छे तरीके से उसको पढ़ा होगा, समझा होगा, ठीक है। अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा तो यहाँ पे बेल आइकन पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो आप वहाँ देख सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं आज के। पहला क्वेश्चन आज के लिए आपके लिए कि प्राथमिक स्तर की शिक्षा मुख्यतः भाषा शिक्षा है। इस कथन का निहितार्थ यह है कि जो प्राथमिक स्तर की शिक्षा होती है मुख्यतः क्या भाषा शिक्षा होती है, ठीक है। प्राथमिक स्तर की शिक्षा है तो आपकी मुख्यतः क्या भाषा शिक्षा होती है। तो इस कथन का निहितार्थ क्या हो जाएगा? तो इस कथन का आपका निहितार्थ क्या होता है दोस्तों, बच्चों के भाषा विकास पर विशेष ध्यान दिया जाए, ठीक है। क्या होगा, बच्चों के भाषा विकास पर विशेष ध्यान दिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ये देखिए स्क्रीन पर आ गया है, पढ़ते हैं चलिए इसको भी, सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट रहेंगे और आप लोग अपना अपना स्कोर प्रैक्टिस सेट हो, आप देखिए आप लोग कितनी तैयारी कर चुके हैं, कितना प्रिपरेशन आपका हो चुका है, ठीक है। तो लास्ट में कमेंट द्वारा आप लोग अपना स्कोर कर लीजिएगा, पेन कॉपी लेकर बैठिए कि आपके स्कोर कितने सही हो रहे हैं। क्वेश्चन है, जो शिक्षक बच्चों का भाषा से अर्थपूर्ण परिचय कराना चाहते हैं, जो शिक्षक होते हैं बच्चों को भाषा से अर्थपूर्ण परिचय कराना चाहते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा वे पाठ्य पुस्तक के क्या है, वे पाठ्य पुस्तक में रोजमर्रा की भाषा को स्थान देते हैं, ठीक है। जो शिक्षक बच्चों की भाषा व अर्थपूर्ण का परिचय कराना चाहते हैं तो क्या करते हैं, पाठ्य पुस्तक में रोजमर्रा की भाषा को स्थान देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इम्पैक्टफुल आपका क्वेश्चन रहेगा। शिक्षा व्यक्ति को साक्षर बनाने की प्रक्रिया है। शिक्षा क्या है व्यक्ति दोस्तों, साक्षर बनाने की प्रक्रिया है। यह शिक्षा का कौन सा अर्थ है? देखिए यह पूरी आपका लाइन पढ़िए, एक लाइन की शिक्षा व्यक्ति को साक्षर बनाने की प्रक्रिया है। तो यह शिक्षा कौन सा अर्थ हो जाएगा आपका, संकुचित अर्थ कहलाएगा। यानी संकुचित एक शब्द में पूरी शिक्षा की व्यवस्था यहाँ पे रख दिया गया है कि जो शिक्षा व्यक्ति के क्या होता है, साक्षर बनाने की प्रक्रिया होती है, पूरे एक लाइन में रख दिया, यानी कि संकुचित करके रख दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हर भाई बहन से निवेदन करता हूँ वीडियो इन तक देखिएगा, क्योंकि हमें हमारा मकसद है पेडागॉजी में पंद्रह में से पंद्रह लाना, ठीक है। मातृभाषा मनुष्य के हृदय की धड़कन की भाषा है, कथन किसका है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इम्पोर्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआईपी क्वेश्चन है कि जो मातृभाषा है वह मनुष्य के हृदय की धड़कन की भाषा है, यह कथन है। किसने कहा भैया? तो आपके किसने कहा है? कलराज ने कहा है। कलराज ने कहा कि जो मातृभाषा है मनुष्य के हृदय की धड़कन की भाषा है, ठीक है। धड़कन की भाषा है, किसने कहा? कलराज ने कहा। I hope आपने याद कर लिया होगा, ठीक है। और pdf फाइल भी आपको फ्री में मिलेगी, वीडियो के लास्ट में इनमें जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, नीचे लिंक मिल जाएगी, टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप किसी में भी ज्वाइन हो सकते हैं और pdf फाइल दो या तीन दिन के अंदर आपको मिल जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन है, नैदायिक परख पत्र बनाने की आवश्यकता है। जो आपकी नैदायिक परख पत्र बनाने की आवश्यकता होती किस पर होती है? उस पर होती, किस पर होती है? छात्रों की कमजोरी का पता लगाने हेतु होती है। नैदायिक परख पत्र बनाने की आवश्यकता छात्रों की कमजोरी का पता लगाने हेतु होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शब्द भंडार में वृद्धि के लिए आवश्यक है। अगर हमें शब्द भंडार में वृद्धि करना हो तो उसके लिए क्या आवश्यक होगा? गद्य शिक्षण होगा, पद्य शिक्षण होगा, रचना शिक्षण होगा या आपका नाटक शिक्षण होगा, ठीक है। इसमें आपको देखिए क्या पूछा गया है, शब्द भंडार में वृद्धि के लिए आवश्यक है, तो गद्य शिक्षण हो जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, अगला प्रश्न है आपका, प्राथमिक स्तर रचना शिक्षण की प्रमुख विधि है, यानी प्राथमिक स्तर पर जो रचना शिक्षण की प्रमुख विधि आपकी कौन सी है? तो होती है उद्बोधन विधि, ठीक है। प्राथमिक स्तर की जो रचना शिक्षण की प्रमुख विधि होती है वो आपकी उद्बोधन विधि होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, उच्चारण का संबंध होता है। उच्चारण का संबंध किससे होता है दोस्तों? मनुष्य के स्वर यंत्र से होता है, बिल्कुल सही बात है, जो मनुष्य के स्वर यंत्र होते हैं वही उच्चारण का संबंध होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआईपी क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन आ भी चुका है आपका, ठीक है। क्वेश्चन है, मॉन्टेसरी ने कहा कि, मॉन्टेसरी ने क्या कहा कि, कि पहले लिखना फिर पढ़ना। मॉन्टेसरी ही ने कहा था कि पहले लिखना फिर पढ़ना, या ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि पहले लिखना फिर पढ़ना किसने कहा, तो आपके मॉन्टेसरी ने कहा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर, प्रोजेक्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। क्या पूछा गया है? प्रोजेक्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया, डेल ने किया, किलपैट्रिक ने किया, ड्यूवी ने किया या प्रोफेसर रिचर्ड्स ने किया। तो यहाँ पर देखिए प्रोजेक्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? प्रोफेसर, प्रोजेक्ट प्रोफेसर, इतना का प्रो प्रो यार ये टेक्निक है आपकी। प्रोजेक्ट शब्द का प्रयोग किसने किया, ध्यान दीजिएगा, प्रो से प्रो मिलना चाहिए, प्रोफेसर रिचर्ड्स ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, डाल्टन योजना का प्रवर्तक है। जो डाल्टन योजना है उसके प्रवर्तक हैं, उसके प्रवर्तक आपके हेलन पार्कहर्स्ट हैं, ठीक है। अगर आ गया डाल्टन योजना के प्रवर्तक कौन है तो आपको क्या किसमें क्लिक करना है, हेलन पार्कहर्स्ट में क्लिक करना है, ठीक है। I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे क्वेश्चन को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अगला प्रश्न है आपका कि आत्मीकरण का संप्रत्यय दिया है। जो आत्मीकरण है उसका संप्रत्यय दिया किसने दिया है भैया, तो मारिसन ने दिया है, ठीक है। आत्मीकरण का जो संप्रत्यय है दिया है किसने दिया है, मारिसन ने दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वीवीआईपी क्वेश्चन है। बेसिक पद्धति का प्रचलन किया, बेसिक पद्धति का प्रच-, प्रचलन जो है किसने किया? एम के गांधी ने, एस डी गांधी ने, गांधी पाल स्वामी ने, राजेंद्र मल गांधी ने। अगर यहाँ पे आता गांधी शब्द आ गया होता तो आप गांधी क्लिक कर लेते, लेकिन चारों ऑप्शन में अगर गांधी आ जाए तो बेसिक पद्धति का प्रचलन किसने किया? तो एम के गांधी ने किया, तो ध्यान देना है, ठीक है, एम के गांधी ने, ठीक है। I hope आप लोग क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से रीड कर रहे होंगे, समझ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, मूल्यांकन में निष्पक्षता बनाए रखने के लिए प्रश्न होने चाहिए। जो मूल्यांकन होता है उसमें निष्पक्ष, निष्पक्षता बनाए रखने के लिए प्रश्न होना चाहिए। कैसे प्रश्न होने चाहिए? वस्तुनिष्ठ प्रश्न होने चाहिए, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा और इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे तो बहुत ही आप इजीली से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, दूरस्थ शिक्षण में होता है। दूरस्थ शिक्षण क्या पूछा गया है? दूरस्थ शिक्षण में होता है। तो दूरस्थ शिक्षण में क्या होता है? स्व अन्वेषण आधारित भी होती है, सभी को शिक्षा पर पहुंच भी होता है और बहुमाध्यम उपागम और छात्र केंद्रित भी होती है, यानी कि उपर्युक्त सभी is the right answer हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया आपके लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि सत्य शाश्वत व अपरिवर्तनशील होता है। जो सत्य होता है शाश्वत यानी हमेशा, और अपरिवर्तनशील जिसे परिवर्तित ना किया जा सके, कथन का कौन सी विधि समर्थन करती है? ये देखिए एक्चुअल सही बात लिखा है, जो सत्य होता है शाश्वत व अपरिवर्तनशील होता है, तो ये आपको बताना कथन का कौन सी विधि समर्थन करती है। आगमन विधि करेगी, निगमन विधि करेगी, खेल विधि करेगी, कोई नहीं। देखिए सत्य जो है शाश्वत व अपरिवर्तनशील होता है, तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर निगमन विधि हो जाएगा, ठीक है। कौन सी विधि हो जाएगी? निगमन विधि हो जाएगी। इस टाइप के क्वेश्चन आपके, ठीक है, वो एग्जाम ओरिएंटेड बहुत ही इम्फेक्ट आपके लिए लाएंगे, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये कि भारत में अभिक्रमित अनुदेशन का प्रसार हुआ। जो भारत में आपके अभिक्रमित अनुदेशन का प्रसार कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था। क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ गया तो इनफैक्ट आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, अगला प्रश्न है आपका, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि सही क्रम में कौन सी अभिक्रमित अनुदेशन की क्रिया हो रही है, ठीक है। आप यहाँ पे देखना है और इसका आंसर आप लोगों को बताना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे पहला ऑप्शन पढ़ेंगे। पहला ऑप्शन क्या दिया है? Read writes checks advance test. तो यहाँ पर लगभग मेरे हिसाब से पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रीड राइट, रीड यानी पढ़ना, राइट यानी लिखना, चेक यानी कि सभी लोग जानते हैं चेक करना, ठीक है, और एडवांस टेस्ट, एडवांस टेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका पूछा गया सही क्रम में कौन सी अभिक्रमित अनुदेशन जो है, तो ऐसे होता है। अभिक्रमित अनुदेशन की जो क्रिया होती है, पहले रीड होता है, फिर राइट होता है, फिर चेक्स होता है, फिर एडवांस होता है, फिर टेस्ट होता है, ठीक है। I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बाह्य और रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन का विकास किया। जो बाह्य और रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन है वो किसने विकास किया था? स्किनर ने किया था, स्पेंसर ने किया था, लॉरेंसन ने किया था कि पॉल ने किया था? तो बाह्य और रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन का विकास किसने किया? आपके स्किनर किए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं। इस क्वेश्चन का आप लोग पढ़िए, कमेंट करिए, जब तक मैं थोड़ा पानी पी लेता हूँ। I hope आप क्वेश्चन पढ़ चुके होंगे। जो दल शिक्षण है यानी कि टीम टीचिंग कहलाती है, दल शिक्षण को टीम टीचिंग बोलते हैं इंग्लिश में। विधि का सी गणेश हुआ, यानी कि दल शिक्षण का जो विधि का सी गणेश हुआ तो कहाँ पर हुआ भैया? अमेरिका में हुआ था। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके लिए है कि अमरूद सिखाने के लिए किस अधिगम का प्रयोग किया जाना चाहिए। ठीक है, अमरूद सिखाने के लिए किस अधिगम का प्रयोग करना चाहिए? अमरूद का चित्र दिखाकर प्रयोग करना चाहिए। हमने पिछले वीडियो में बात किया था कि जो रा ऋषि होता है इसको हम कैसे वहाँ पर दिया गया था, स्वर जो है ऋषि है, इसे आपको सिखाने के लिए अधिगम का प्रयोग करेंगे तो वहाँ पर भी था चित्र द्वारा प्रदर्शित करेंगे, यहाँ पर अमरूद ले लिया गया। तो I hope question को समझ चुके होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन एक टाइप का जरूर आता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आप फटाफट सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, समझ लेंगे क्वेश्चन। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखेंगे, करिक्यूलम की रचना में प्रमुखतः जो है ध्यान रखा जाता है। जो करिक्यूलम की रचना होती है प्रमुखतः ध्यान रखा जाता है, किस पर ध्यान दिया जाता है भैया? बालक पर ध्यान दिया जाता है। ठीक है, बालक लिखा हुआ है तो किस पर ध्यान दिया जाता है? तो आपके बालक पर ध्यान दिया जाता है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अगर करिक्यूलम की रचना में प्रमुख ध्यान किसे दिया जाता है तो बालक पर ध्यान दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ध्वनि शब्द एवं वाक्य रचना का ज्ञान हिंदी शिक्षण में किस उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं? जो ध्वनि शब्द वाक्य रचना का जो ज्ञान होता है हिंदी शिक्षण में किस उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं? वह आपके ज्ञानात्मक, ठीक है, किस उद्देश्य के अंदर आते हैं? ज्ञानात्मक उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं। क्या? ध्वनि शब्द वाक्य रचना का जो ज्ञान होता है हिंदी शिक्षण में ज्ञानात्मक उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि भाषा शिक्षण कैसी होनी चाहिए, कैसा होना चाहिए? औपचारिक होना चाहिए, अनौपचारिक होना चाहिए, निरौपचारिक होना चाहिए या उक्त सभी? तो भाषा शिक्षण कैसी होनी चाहिए भैया? अनौपचारिक होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, मौन वाचन कब शुरू करना चाहिए? जो मौन वाचन है कब शुरू करना चाहिए? कक्षा तीन से, कक्षा छः से, कक्षा दस से, कक्षा आठ से। तो जो मौन वाचन है कब शुरू करना चाहिए? वो आपके कक्षा तीन से शुरू करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, छोटे बालकों में परियों की कहानी से क्या होगा? छोटे बालकों में परियों की कहानी से क्या होगा? अगर उन्हें परियों की कहानी सुनाया जाता है, अधिकतर सुनाया जाता है बच्चों को, तो उससे क्या होता है? कल्पना शक्ति का विकास होता है, चिंतनशीलता का विकास होता है, या कौशल का विकास होता है, या कुछ नहीं होता है। यहाँ पर क्या होता है आपका? कल्पना शक्ति का विकास होता है। अगर छोटे बच्चों को परियों की कहानी सुनाते हैं उनमें कल्पना होती है, सोचने की क्षमता के शक्ति का विकास होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लिंगाफोन कैसा शैक्षिक उपकरण है? जो लिंगाफोन है आपका वो कैसा शैक्षिक उपकरण है? दृश्य है, श्रव्य है, दृश्य श्रव्य है, कोई नहीं। देखिए जो लिंगाफोन हो गया, रेडियो हो गया, ये आपके दृश्य दृश्य में आते हैं। अगर वहीं पे बात अगर टीवी की आ जाए, ठीक है, टेलीविज़न आ जाए, तो आपका क्या हो जाएगा, वो दृश्य श्रव्य में आ जाता है। लेकिन लिंगाफोन, रेडियो हो गया, ग्रामोफोन, ये आपके क्या आते हैं, श्रव्य में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर अगला प्रश्न बहुत ही अच्छा दिया है कि स्पष्टीकरण किसके अंतर्गत आता है? जो आपका स्पष्टीकरण होता है वह किसके अंतर्गत आता है? आदर्श वाचन के अंतर्गत, अनुकरण वाचन के, पुनरावृत्ति या प्रस्तुतिकरण के। तो स्पष्टीकरण किसके अंतर्गत आता है भाई? यहाँ पे बात की गई स्पष्टीकरण के, यानी किसके अंतर्गत होता है? प्रस्तुतिकरण के अंतर आएगा। स्पष्ट किसके की, जब हम कोई चीज़ प्रस्तुत करेंगे तभी तो स्पष्ट कर पाएंगे। तो स्पष्टीकरण किसके अंतर्गत आ गया आपके? प्रस्तुतिकरण के आ गया, ठीक है। I hope आपने बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बुलेटिन बोर्ड है। जो बुलेटिन बोर्ड होता है वो कैसा होता है? दृश्य होता है, श्रव्य होता है, दृश्य सब होता है, या सभी होंगे। जो बुलेटिन बोर्ड होता है वो केवल दृश्य में आता है, ठीक है। हर भाई बहन से निवेदन करता हूँ, इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, सभी नए पैटर्न पे क्वेश्चन रहेंगे, आपके syllabus के अनुसार हैं। तो अगला वीडियो देखने के लिए चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और चलिए एक, एक क्वेश्चन और भी देख लेते हैं। आपका क्वेश्चन यहाँ पे बहुत ही अच्छा इम्पैक्टफुल आपका क्वेश्चन है कि साइक साइक्यो का अर्थ क्या है? एस आई की ई का अर्थ क्या है? चलिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स इसका मैं आंसर बताइएगा, एस आई क्यू ई का अर्थ क्या है, ठीक है। चलिए सभी लोग बताइएगा, मैं इसका आंसर अब मैं आपको दिखाई देता हूं, ठीक है। चारों ऑप्शन में दिखाई देता हूं, ठीक है। इसका आंसर आप लोगों को बताना है क्या होगा, ठीक है। तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, तीन में से देखिए चार भी नहीं दिखा रहा हूँ, तीन में से कोई एक सही होगा। आप लोग कमेंट के बताइए, इसका आंसर मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा, ठीक है। एस आई क्यू यू का अर्थ क्या होता है, ठीक है। I hope video आपने बहुत अच्छे तरीके से समझा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, ठीक है।